Hello दोस्तों, नमस्कार। Welcome to this amazing platform top ten classes. तो डियर स्टूडेंट, आज की लेक्चर में, आज की क्लास में हम लोग चर्चा करने वाले हैं कक्षा दस के मैथ के प्रश्नावली एक दशमलव एक का पहला सवाल हम लोग इससे पिछले वाले क्लास में पूर्णतः कंप्लीट कर लिए हैं प्यारे बच्चों। अगर जो बच्चे उस क्लास को नहीं अटेंड कर पाए हैं या उस वीडियो को नहीं देखे हैं तो वो जाके प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। फिर आज की क्लास में हम लोग प्रश्नावली एक दशमलव एक के जितने छूटे हुए क्वेश्चन हैं सभी को कंप्लीट एक सरल लैंग्वेज में समझ सकते हैं और पूर्ण कर लेंगे प्यारे बच्चों। तो चलिए आपके टाइम को गंवाए बिना क्लास को स्टार्ट कर लेते हैं। क्लास को स्टार्ट करने से पहले एक बार सब लोग सब बच्चे जो हैं या जो भी इस चैनल पर जुड़े होंगे वो चैनल को एक बार शेयर कर देंगे और चैनल को एक बार सब्सक्राइब कर लेंगे प्यारे बच्चों। तो आइए आज की क्लास को स्टार्ट कर लेते हैं प्यारे। तो क्या है आपका कौन सा प्रश्नावली है, उससे पहले देख सकते होंगे कि आपको जो है एक लिखा गया है, कुछ मोटिवेशन बातें लिखी गई हैं, मोटिवेशन लाइन है आपके लिए। वो लाइनें क्या लिखी गई हैं, इतिहास रटना नहीं है दोस्तों, अब पारी है इतिहास रचने का। आप इससे क्या सीख सीख मिलता है डियर स्टूडेंट आपको कि इतिहास रचना नहीं है दोस्तों, अब पारी है इतिहास रचने का। यानी वो समय बीत गया, वो दौर बीत गया दोस्तों कि जो हम लोग देखा करते थे, सुना करते थे कि वो लड़का इतना परसेंटेज नंबर पाया है, वो लड़के को इतना परसेंटेज आया है, वो हम लोग रटना नहीं है, इस बार हमको वो करके दिखाना है, वो हमको बनना है प्यारे बच्चों। और ये टॉप टेन क्लासेस का, हमारे टॉप टेन क्लासेस का और आपके प्यारे से यूट्यूब चैनल का आपसे एक वादा है कि जरूर आप इतिहास रट रटोगे नहीं, इतिहास रचोगे प्यारे बच्चों। तो चलिए इसी के साथ हम लोग प्रश्नावली एक दशमलव एक के बचे हुए सवाल को स्टार्ट कर लेते हैं। तो पहला आपका पहला सवाल कंप्लीट हो चुका है, दूसरा सवाल को देखना है। तो प्रश्नावली एक दशमलव एक, ये बात दिमाग में लेके चलना है कि इतिहास रचना नहीं बल्कि क्या करना, सॉरी इतिहास रटना नहीं बल्कि क्या करना, रचना करना है उसका। तो चलिए प्रश्नावली एक दशमलव एक का दूसरा नंबर क्वेश्चन। चलिए दूसरा क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है, दर्शाइए कि कोई धनात्मक विषम पूर्णांक, दर्शाइए कि कोई धनात्मक विषम पूर्णांक छह क्यू प्लस वन, छह क्यू प्लस तीन और छह क्यू प्लस पांच के रूप का होता है। तो प्यारे बच्चों सबसे पहला सवाल का दूसरा सवाल कह रहा है कि दर्शाइए कि कोई धनात्मक विषम पूर्णांक। तो मानते हैं, माना ए और बी दो विषम पूर्णांक हैं, माना ए और बी क्या है, दो विषम पूर्णांक हैं। माना ए व बी दो विषम पूर्णांक है, विषम पूर्णांक है प्यारे बच्चों। फिर उसके बाद हम यहां मानते हैं प्यारे बच्चों, जहां ए बड़ा है बी से, या तो बी को मान ले ए बड़ा है, जहां ए बड़ा है बी से, जहां A बड़ा है बी से, ए बड़ा है किससे, बी से। ठीक प्यारे बच्चों, अब आपको सिद्ध क्या करना है, छह क्यू प्लस वन, छह क्यू प्लस वन, यहां ध्यान दीजिएगा, सिद्ध करना है छह क्यू प्लस वन, फिर छह क्यू प्लस तीन, फिर छह क्यू प्लस पाँच। तो प्यारे बच्चों ध्यान से समझिएगा, यहां से जो सिद्ध करना है इसी से आपको b का मान मिल रहा है। देखिए b का मान कितना आ गया, छह। ये चाहे ये ले लीजिए, चाहे ये, चाहे ये, तो ये b का मान है प्यारे बच्चों। कहां से पता चला, यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम से a बराबर होता है b Q plus are. तो b के स्थान पे कौन है प्यारे बच्चों, छह है ना, तो b b बराबर कितना मिल गया, छह। तो जहां b बराबर क्या है, छह है, जहां b बराबर क्या है, छह है प्यारे बच्चों। बातें समझ में आई? अब डियर स्टूडेंट ध्यान से समझिएगा, जब b बराबर छह है तो r बराबर कितना आएगा। तो प्यारे बच्चों आप एक यहां भाग दीजिएगा जरा सा, जब आप दो से छह में भाग देंगे तो छह, जब दो में छह से भाग देंगे या तीन में पांच से भाग देंगे तो भाग देने के बाद जो शेषफल आएगा वो हमेशा इससे छोटा आएगा। यहां जो शेषफल आएगा एक आ सकता है, दो आ सकता है, तीन आ सकता है, चार आ सकता है, जीरो आ सकता है, पर कभी पांच नहीं आएगा, ना तो पांच से बड़ा आएगा। वही स्थिति यहाँ है, एक से लेके पांच तक आएंगे, जीरो भी आएगा पर कभी पांच छह के बराबर नहीं आएगा और छह से बड़ा नहीं आएगा प्यारे बच्चों। यानी जब b बराबर छह है तो r बराबर क्या होगा, तब r बराबर क्या होगा, r बराबर जीरो हो सकता है, एक हो सकता है, दो हो सकता है, तीन हो सकता है, चार हो सकता है, पांच होता हो सकता है, पर छह नहीं होगा क्योंकि r हमेशा b से क्या होता है, छोटा होता है प्यारे बच्चों। अब क्या करेंगे, यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम से लगाएंगे, यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम से। थोड़ा सा फैन चलाइए, देख रहे हैं, यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम से। किससे प्यारे बच्चों, यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम से। तो जब a बड़ा होता था तब हम लोगों ने पढ़ा था इससे पिछले वाले वीडियो में a बराबर b q plus r, ये होता था। तो यहां हम लोग सबसे पहला चीज लगाएंगे, सबसे पहला नियम क्या लगाएंगे प्यारे बच्चों, यूक्लिड विभाजन विभाजन एल्गोरिथम लगा लिए, क्या लगाए, a बराबर b q plus r, ठीक, a बराबर b q plus are. अब पहला लिखेंगे r बराबर जीरो रखने पर, फर्स्ट स्टेप, फर्स्ट स्टेप में क्या लिखेंगे, r बराबर जीरो रखने पर। चलो प्यारे बच्चों, r बराबर जब जीरो रखोगे तो a क्या मिलेगा, a बराबर b के स्थान पे क्या है, छह है, q के स्थान पे q ही रहेगा, r के स्थान पे क्या रख दोगे, जीरो, तो a बराबर मिल गए छह q plus zero का कोई मतलब नहीं है प्यारे बच्चों। इसी तरह क्या हो जाएगा, इसी तरह जब हम r बराबर क्या रखेंगे, एक रखेंगे, इसी तरह सेकेंड स्टेप में क्या करेंगे, सेकेंड स्टेप में क्या करेंगे, r बराबर एक रखने पर, r बराबर एक रखने पर, जब आप r बराबर क्या रखोगे, एक रखोगे, तब क्या आएगा, तब a बराबर क्या आएगा, ध्यान समझिए, b के स्थान पे छह ही है, q आपको बदलना नहीं बल्कि r के स्थान पे क्या रख देंगे, एक, तो a बराबर छह q plus one आ जाएगा। ऐसे ही थर्ड स्टेप में क्या करेंगे, थर्ड स्टेप में r बराबर क्या रख देंगे, दो रखने पर, r बराबर दो रखने पर, तब a बराबर क्या मिल जाएगा, b के स्थान पे क्या है, छह है, छह है, फिर q आपका वैसे ही रहेगा, प्लस r, r के स्थान पे इस बार क्या रख देना, दो, तो आपको ये मिल जाएगा। अगली बार आप क्या करेंगे डियर स्टूडेंट, अगली बार फोर्थ स्टेप में क्या करना है, फोर्थ स्टेप में आप क्या करोगे प्यारे बच्चों, ध्यान से समझिएगा। चौथे स्टेप में आपको क्या करना है, इस बार आर दो रख चुके हैं, अब आर क्या रखेंगे, तीन रखेंगे, तो आर बराबर तीन रखने पर, आर बराबर क्या रखने पर, तीन रखने पर, तब क्या मिल जाएगा, तब ए बराबर बी, बी के स्थान पे कौन है, छह है, क्यू है, प्लस are, तो आर के स्थान पे क्या आ जाएगा, आर बराबर कितना है, तीन है। अब यही कौन से स्टेप आ जाएंगे, पांचवा स्टेप, कौन सा स्टेप आ जाएगा प्यारे बच्चों, फाइव स्टेप। इसमें क्या लिखेंगे, आर बराबर तीन नहीं बल्कि आर बराबर क्या रखेंगे, चार। क्या रखेंगे डियर स्टूडेंट, आर बराबर चार रखने पर, तब क्या हो जाएगा, तब ए बराबर होगा बी, बी के स्थान पे छह, क्यू, आर के स्थान पे क्या आ जाएगा, चार। लास्ट स्टेप, छठवां स्टेप में क्या लिखेंगे, आर बराबर पांच रखने पर, आर बराबर पांच रखने पर, तो जब आप आर बराबर क्या रख दोगे, पांच रख दोगे, तब ए बराबर क्या होगा, बी, बी के स्थान पे छह, क्यू प्लस are, are के स्थान पे क्या आ गया, पांच आ गया प्यारे बच्चों। तो इस प्रकार आपको ए बराबर छह क्यू प्लस वन, छह क्यू प्लस चार, छह क्यू प्लस तीन, छह क्यू प्लस जीरो और छह क्यू प्लस वन, छह क्यू प्लस दो मिल गए, यानी आपको छह संख्याएं मिली। पर आपको प्रूफ क्या करना, देखिए छह क्यू प्लस वन, छह क्यू प्लस तीन, छह क्यू प्लस पांच। तो आप ध्यान से समझिएगा, क्वेश्चन में कहा है ए और बी धनात्मक विषम पूर्णांक है, क्योंकि ए जो है वो धनात्मक विषम पूर्णांक है। तो प्यारे बच्चों देखिए, जो ए है वो आपका धनात्मक विषम, तो ध्यान दीजिए ये जो a बराबर छह क्यू है और a बराबर छह क्यू प्लस दो है और जो a बराबर छह क्यू प्लस चार है, ये तीनों संख्याएं आपका विषम नहीं बल्कि क्या है, सम संख्या है। ये दो से विभाजित हो जाएगा तो इसको हम लोग नहीं लेंगे। क्यों नहीं लेंगे? क्योंकि वो धनात्मक विषम पूर्णांक बोला है। A आपका क्या है, ए आपका क्या है, विषम पूर्णांक है। ए आपका विषम पूर्णांक है तो विषम वाले को लेंगे, सम वाले को नहीं लेंगे। तो ये बातें यहां लिखेंगे, चूंकि छह क्यू और छह क्यू प्लस दो और छह क्यू प्लस चार सम पूर्णांक हैं। क्या है, सम पूर्णांक है। क्या है, सम पूर्णांक है। इसलिए अतः अतः क्या पूछा है लास्ट में आपसे पूछा है, हाँ, अतः धनात्मक विषम पूर्णांक जो होगा वो किस रूप का होगा। अतः जो धनात्मक विषम पूर्णांक ए है, अतः धनात्मक विषम पूर्णांक जो ए है वो किस रूप का होगा, छह क्यू प्लस वन, छह क्यू प्लस तीन और छह क्यू प्लस पांच के रूप का होगा। अतः लिख देंगे ए धनात्मक विषम पूर्णांक, ए धनात्मक विषम पूर्णांक छह क्यू प्लस वन, छह क्यू प्लस तीन, छह क्यू प्लस पाँच के रूप का होगा। ठीक प्यारे बच्चों, इस प्रकार से आप क्या कर सकते हैं, ये आपका जो दूसरा सवाल है वो क्या हो जाता है, कंप्लीट हो जाता है प्यारे बच्चों। तो आपको क्या करना था, केवल आपको ए और बी दो ठो विषम पूर्णांक मान लेना है। फिर उसके बाद ए बड़ा है बी से, जरूरी नहीं ए बड़ा हो, बी भी बड़ा हो सकता है। आपने यहाँ ए माना बड़ा है, बी का मान छः आ गया, कहाँ से मिला, छः क्यू प्लस वन के रूप का प्रूफ करने के लिए मिला था, वहां से हमने छः ले लिए प्यारे बच्चों। तो इस प्रकार आपका प्रश्न नंबर दो कंप्लीट हो जाते हैं। अगर आप इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो तो ले सकते हो प्यारे बच्चों। किसी परेड में छह सौ सोलह सदस्यों वाली एक सेना की टुकड़ी को बत्तीस सदस्यों वाली एक आर्मी के बैंड के पीछे मार्च करनी है, यानी छह सौ सोलह सदस्यों की संख्या है। फिर आगे करा, दोनों समूहों की समान संख्या वाले स्तंभों में मार्च करना है, स्तंभों की अधिकतम संख्या क्या होगी जिसमें वो मार्च कर सकते हैं। तो प्यारे बच्चों अधिकतम संख्या की बात कर रहा है, तो अधिकतम संख्या आएगी इन दोनों संख्याओं का म स पर, इन दोनों संख्याओं का म स पर। तो प्यारे बच्चों निकाल लेते हैं, तो कितनी है, कितनी संख्या दी गई है परेड में छह सौ सदस्यों की, एक टुकड़ी में छह सौ सोलह सदस्य हैं। दी गई संख्याएं, दी गई संख्याएं कितनी है, छह सौ सोलह है। कितनी है, छह सौ सोलह। फिर उसके बाद क्या है, अगला है बत्तीस। क्या है, बत्तीस। अब पूछ रहा है एक टुकड़ी में छह सौ सोलह सदस्य हैं, एक टुकड़ी में बत्तीस सदस्य हैं, और इन दोनों को मार्च करना है बराबर स्तंभों वाली टुकड़ी में, यानी जितने स्तंभ रहेंगे उतने आपके क्या होने चाहिए वहां, आपके जितने रो होने चाहिए उतने आपके वहां कॉलम होने चाहिए प्यारे बच्चों। तो इनकी अधिकतम संख्या बताइए कि कितने कॉलम हो सकते हैं कितने रो हो सकते हैं, ये आपको बता रहा है। तो अधिकतम संख्या, तो क्या पूछा है लास्ट में आपसे पूछा है प्यारे बच्चों, स्तंभों की अधिकतम संख्या, स्तंभों की अधिकतम संख्या।
स्तंभों की अधिकतम संख्या। तो स्तंभों की अधिकतम संख्या छह सौ सोलह और बत्तीस का एच सी एफ हो जाएगा का म स प। तो आप अगर यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम से लगाना चाहते हैं तो बिल्कुल लगा सकते हैं प्यारे बच्चों, और नहीं तो आप इसको साधारण रूप से लगा सकते हैं। बड़ी कौन है? बड़ी छह सौ सोलह है। क्या बड़ी है? छह सौ सोलह। छोटा कौन है? बत्तीस बड़ा है। छोटा है कौन छोटा है? बत्तीस। तो छोटे वाले से बड़े वाले में भाग दे देंगे, छोटे वाले से बड़े वाले में भाग दे देंगे प्यारे बच्चों। तो कितनी बार जाने वाला है, आप उम्मीद कीजिए कितनी बार जाएगा। चलिए करके देखते हैं हम लोग क्या करते हैं, करके देखते हैं। तो लगभग उम्मीद कर रहे हैं कि नौ बार लेके जाइए। देखिए नौ या एक बार से बत्तीस एक के बत्तीस एक के बत्तीस। तो प्यारे बच्चों आप ध्यान से देखिएगा, ग्यारह में से दो घटाओगे तो नाइन आ जाएंगे, यानी नौ आ जाएंगे, और यहाँ बचा आपका पाँच, पाँच में से तीन घटा दिए दो आ गए, ठीक, घटा दिए। आगे कितना है प्यारे बच्चों? छः है। अब कितनी बार आप लेके जाएंगे, आप अब कितनी बार लेके जाएंगे प्यारे बच्चों, जरा सा सोचिए कि कितनी बार लेके जाया जाए कि ये आ जाए। तो अगर आप आठ बार लेके जाइए तो देखिए आठ दूनी सोलह, आठ त्रिक चौबीस, चौबीस दो छब्बीस आ रहे हैं प्यारे बच्चों। कितना आ रहा है? आठ बार। और नौ बार लेके जाइए तो नौ दूनी अट्ठारह, नौ नौ त्रिक सत्ताईस, दो उनतीस, तो ज़्यादा हो जा रहा है। कितनी बार जाने वाला है? आठ बार। तो आठ बार लेके जाएंगे, आठ आठ दूनी सोलह, आठ दूनी सोलह, आठ त्रिक चौबीस, चौबीस एक पच्चीस। कर लिए प्यारे बच्चों। फिर माइनस कीजिएगा, छः में से छः माइनस किए जीरो, नौ में से पाँच को माइनस किए कितना आ गया? चार। ठीक, कितने आ गए? फिर से एक बार आप कंप्लीट कर लीजिएगा, थोड़ा सा देखिएगा, क्या नाइन बार भी जा सकता था क्या? नाइन टू नौ दूनी अट्ठारह, कहीं आठ, नौ त्रिक सत्ताईस, सत्ताईस दो उनतीस, और यहाँ कितना आठ दूनी सोलह, सॉरी जाएगा नौ बार जाएगा प्यारे बच्चों, नौ बार लेके जाएंगे तो नौ दूनी अट्ठारह, फिर नौ त्रिक सत्ताईस, सत्ताईस एक अट्ठाईस प्यारे बच्चों। तो सोलह में से आठ घटा दिए आठ, बाकी ये आपके क्या हो जाएंगे? कैंसिल हो जाएंगे प्यारे बच्चों। फिर आठ से किस में भाग दे दोगे? बत्तीस में, तो आठ चौके कितने हो गए? बत्तीस। यानी जो म स प होगा वो म स प कितना आ गया? आठ। यानी अधिकतम स्तंभ स्तंभों की संख्या कितनी आ जाएगी? आठ आ जाएगी डियर स्टूडेंट। अगर आप इसे यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम से लगाना चाहते हैं तो बिल्कुल लगा सकते हैं।
यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम से, यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम से क्या है, a बराबर बी क्यू प्लस are. ठीक, फर्स्ट स्टेप, फर्स्ट स्टेप में क्या करेंगे, अब a, a कौन है जो बड़ा है, a कौन है जो बड़ा है, a कौन हो जाएगा छह सौ सोलह, b कौन है ये जिससे भाग दे रहे हैं बत्तीस, Q कौन है जिस जो आया है भागफल बत्तीस गुणे उन्नीस, और शेषफल कितना आया था पहली बार में, शेषफल कितना आया था आपका देख सकते हैं यहाँ पर, शेषफल आपका आठ आया, कितना आया आठ आया है प्यारे बच्चों। फिर सेकेंड स्टेप, सेकेंड स्टेप में आप क्या करेंगे, अब इस बार जो है आपका बी, ए कौन है बत्तीस है, ए कौन है बत्तीस है, फिर बी कौन है आठ है, और क्यू कौन है चार है, और शेषफल कितना आया है जीरो। तो जब जीरो आ जाए तब आप समझिएगा कि आपके मौसम आ गए प्यारे बच्चों। अब देखिए इन तीनों में सबसे बड़ी संख्या कौन है ये, तो यही आपका क्या कहलाएगा एच सी एफ कहलाएगा। तो यानी लिख देंगे स्तंभों की संख्या, स्तंभों की अधिकतम संख्या की अधिकतम संख्या, अधिकतम संख्या कितनी हो गई प्यारे बच्चों आठ हो गई। तो इस प्रकार आप इसको यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम से, इसको रफली रूप से, दोनों तरीके से आप देख सकते हैं प्यारे बच्चों। तो इस प्रकार आपका जो तीसरा सवाल है वो कंप्लीट हो जाते हैं। आप स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। चलिए डियर स्टूडेंट, चौथा क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है, यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका का प्रयोग करके दर्शाइए किसी धनात्मक पूर्णांक का वर्ग यम के लिए तीन यम तीन यम प्लस वन के रूप का होता है। तो डियर स्टूडेंट ये, ये दोनों सवाल हैं, क्वेश्चन नंबर चार और क्वेश्चन नंबर पाँच is most important for board exam. यानी कह लिया जाए कि ये जो आपका चौथा और पांचवा सवाल है ये बोर्ड एग्जाम में कई बार पुटअप किए गए हैं, तो आपको ये आने चाहिए। अच्छे से मन लगा के पढ़िएगा, क्योंकि आपने एक वादा करके चले हैं प्यारे बच्चों कि इतिहास रटना नहीं दोस्तों, अब पारी है इतिहास रचने का। तो इस जुनून से, इस जज्बे से इस क्वेश्चन को हम लोग पढ़ेंगे और आएगा भी प्यारे बच्चों। तो आइए, अगर आप लोग चैनल को शेयर नहीं किए होंगे, सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो एक बार जरूर कर दीजिएगा प्यारे बच्चों। चलते हैं, यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका का प्रयोग करके दर्शाइए कि किसी धनात्मक पूर्णांक का वर्ग, सॉरी एक बार पढ़ लेते हैं, धनात्मक, हाँ धनात्मक पूर्णांक का वर्ग तुम मानते हैं, माना दो धनात्मक पूर्णांक माना, दो धनात्मक पूर्णांक ए व क्या है, बी है, ए व क्या है, बी है। दो धनात्मक पूर्णांक मान लिए आप, ए व क्या है, बी है। फिर इसे क्या प्रूफ करना है, तीन एम या तीन एम प्लस वन। तो ध्यान दीजिएगा कि सिद्ध क्या करना है, तीन एम या तीन एम प्लस वन के रूप का। ध्यान दीजिएगा यहाँ पर। तो यहाँ देखिए जो तीन है, जो ये तीन है यही क्या करेगा, बी का मान देगा। ये किसका मान देगा, बी का। तो जहां लिखेंगे, जहां जहां ए बड़ा है, ए बड़ा है किससे बड़ा है, बी से। ये अपने आप में माना है कि ए भाई साहब बड़े हैं बी से, ये बड़ा है बी से, और बी कितना है, बी बराबर कितना है, तीन है, बी बराबर कितना है, तीन है। तब आर बराबर कितना होगा, अरे तब आर बराबर कितना होगा, तीन से छोटा होगा, जीरो एक दो। आर बराबर कितना आएगा, जीरो एक और दो। कहीं तीन तो नहीं आएगा? नहीं बच्चों, तीन नहीं आ सकता। क्यों नहीं आ सकता? क्योंकि जब तीन आ जाएगा तो तीन इसके बराबर हो जाएगा ना, तब तो फिर से भाग दे लेंगे, तो इसलिए तीन से छोटा ही आएगा। तो आर का मान मिल गया। फिर हम क्या करते हैं, जैसे दूसरा सवाल लगाए थे, यूक्लिड विभाजन प्रमेय का उपयोग करेंगे। क्या करेंगे, यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका का उपयोग करेंगे। तो चलिए, यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से, या एल्गोरिथम लगा लीजिए, एल्गोरिथम से। तो डियर स्टूडेंट ध्यान से समझिएगा यहाँ पर। अब फर्स्ट स्टेप, फर्स्ट स्टेप में क्या करेंगे, फर्स्ट स्टेप में आर का मान क्या रखेंगे, शून्य रखने पर, आर बराबर जीरो रखने पर, आर बराबर जब जीरो रखोगे तो यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम ए, यहाँ सॉरी एल्गोरिथम नहीं, यहाँ प्रमेयिका लिखिएगा, प्रमेयिका से। अब बताइए, तो देखिए a बराबर बी क्यू प्लस are, इसी पे ध्यान दीजिएगा, b के स्थान पे क्या रखना, तीन रखना है। तो a बराबर क्या, a बराबर b के स्थान पे क्या रखना, तीन रखना है, q के स्थान पे कुछ नहीं रखना है, r r के स्थान पे क्या रखना है, जीरो, r के स्थान पे क्या रखना है, जीरो रखना है। a बराबर तीन क्यू प्लस जीरो, तो क्या करा, वर्ग ना, तो दोनों तरफ वर्ग करने पर, तो ए का वर्ग करेंगे ए स्क्वायर, इनका वर्ग करेंगे तो नौ क्यू स्क्वायर आ गए। कितना आ गया, तीन त्रिका नौ और क्यू का वर्ग जीरो का कोई मतलब नहीं। अब देखिए ये ए स्क्वायर बराबर, क्या इसे हम ऐसे नहीं लिख सकते, तीन गुणे तीन क्यू स्क्वायर। ध्यान दीजिए तीन त्रिका नौ क्यू स्क्वायर, और वो पूर्णांक एम के लिए चर्चा हो रहा है तो इसे हम क्या मान लेंगे, यम मान लेंगे। पूर्णांक एम के लिए प्रूफ करना है तो पूर्णांक एम मान लिए, तो ए स्क्वायर बराबर कितना मिल गया, तीन एम मिल गया। कितना मिल गया, तीन एम मिल गया। अब सेकेंड स्टेप में क्या करेंगे, सेकेंड स्टेप में जीरो न रख के आर बराबर एक रखने पर, का रखने पर, आर बराबर एक रखने पर, जब आर बराबर एक रखेंगे तब ए बराबर कितना मिलेगा, ए बराबर बी, बी के स्थान पे कितना है, तीन है, और क्यू नहीं बदलना है, आर के स्थान पे एक रखना है। फिर क्या करेंगे, आ जाइए, अब क्या करेंगे, अरे जो करना है वो करेंगे। क्या करेंगे, चलो दोनों तरफ वर्ग करने पर लिख देंगे, दोनों तरफ वर्ग करने पर। चलिए तो दोनों तरफ वर्ग करेंगे तो ए स्क्वायर आ जाएगा बराबर तीन क्यू प्लस वन का होल स्क्वायर। चलिए तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर से खोल देंगे इसे, यानी प्रसार कर देंगे। तो अब कहोगे सर जी ए प्लस बी का होल स्क्वायर मारो को नहीं पता, आपको नहीं पता, हमको पता है ना, A square plus B square plus two A B. अब देखिए ए के स्थान पे कौन है, तीन क्यू है, और बी के स्थान पे कौन है, एक है। ए के स्थान पे तीन क्यू, बी के स्थान पे एक, तो ए के स्थान पे हम लोग रखेंगे, क्या रखेंगे, ए के स्थान पर हम लोग, चलिए तो तीन क्यू का स्क्वायर प्लस एक का स्क्वायर हो जाएगा, फिर प्लस टू ए बी, तो टू ए के स्थान पे तीन क्यू और बी के स्थान पे एक। अब इसको हल करते हैं, कितना आ जाएगा, तीन त्रिका नौ, तीन का वर्ग करोगे नौ आते हैं ना, तो नौ क्यू स्क्वायर, फिर यहाँ क्या आ जाएगा, एक आ जाएगा, फिर दो त्याई छः क्यू आ जाएंगे, तो प्लस क्या आ जाएंगे, छः क्यू आ जाएंगे। आप अगर जरा सा इनको पहले लिख दें, इनको बाद में लिख दें, तो नाइन क्यू स्क्वायर प्लस छः क्यू प्लस वन हो जाएंगे। फिर आप देखिएगा क्या इन दोनों को हम कुछ ऐसा कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। क्या इसे हम तीन गुणे तीन क्यू लिख दें, देखिए तीन गुणे तीन क्यू, तीन त्रिका नौ क्यू स्क्वायर, फिर आगे क्या है, प्लस छः क्यू है और प्लस कितना है, वन है। तो किसके लिए चर्चा कर रहा है, पूर्णांक एम के लिए चर्चा हो रहा है, यानी क्यू जहां जहां आया है वहां वहां हम एम मान लेंगे, यानी इस पूरे पूर्णांक के लिए क्या मान लेंगे, एम मान लेंगे। इस पूरे पूर्णांक को क्या मान लेंगे, एम मान लेंगे। कितना आ जाएगा, तीन एम प्लस क्या बचा, वन बचा, तो यानी ए स्क्वायर का वर्ग तीन एम प्लस वन के रूप का होता। एक इधर देख सकते हैं और एक इधर देख सकते हैं। अब आगे लास्ट स्टेप are बराबर क्या रखने पर, दो रखने पर, तो third step third step R बराबर दो रखने पर, आर बराबर क्या रखने पर, दो रखने पर, तो आर बराबर दो रखेंगे तो आइए ए बराबर कितना होगा, बी, बी के स्थान पे कौन है, तीन है, और ये क्यू हो गए प्लस are, are के स्थान पे क्या रख देंगे, दो रख देंगे, तो ए बराबर तीन क्यू प्लस दो। पता चला वर्ग करते हैं, दोनों तरफ क्या करना है, वर्ग करना है, तो दोनों तरफ वर्ग करने पर, तो चलिए दोनों तरफ वर्ग करते हैं, तो ये ए स्क्वायर पर ये ऐसे नहीं वर्ग होगा, इनका होल स्क्वायर होगा। फिर पुराना वाला फार्मूला ए प्लस बी का होल स्क्वायर, चलिए इसका प्रसार कीजिए, तो तीन क्यू का प्रसार करेंगे तो कितना आ जाएगा, इधर तीन क्यू का स्क्वायर प्लस किसका, दो का square plus two A, A के स्थान पे तीन क्यू और बी के स्थान पे दो। इसे हल करिए, तीन त्रिका नौ क्यू स्क्वायर, दो दूनी चार, दो त्याई छः दूनी बारह, बारह क्यू आ गए, दो त्याई छः दूनी बारह, कमन प्लस किया है तो गुणा होगा ना। अब देखिए क्यू को एक तरफ करते हैं और चार को एक तरफ लेके जाते हैं, क्या लिख देंगे, नौ क्यू स्क्वायर प्लस बारह क्यू और इस चार को लिख देते हैं तीन प्लस एक, क्या लिख देते हैं, तीन एक चार लिख दीजिए प्यारे बच्चों। अब आगे ध्यान दीजिएगा, आगे क्या है, आप इस नाइन क्यू स्क्वायर को क्या लिख सकते हैं, तीन गुणे तीन क्यू स्क्वायर लिख देंगे, फिर क्या है, बारह क्यू है, फिर क्या है, प्लस तीन है, प्लस एक है, तो इस पूरे को क्या मान लेंगे, एम मान लेंगे, तो तीन का मल्टीप्लाई एम से कर देंगे, तीन एम प्लस वन हो जाएगा ए स्क्वायर। यानी हम यहाँ देख रहे हैं कि किसी भी धनात्मक पूर्णांक का वर्ग, किसी भी धनात्मक पूर्णांक ए का वर्ग तीन एम, तीन एम प्लस वन, तीन एम प्लस वन के रूप का होता है। अतः लिख सकते हैं अतः किसी धनात्मक पूर्णांक किसी धनात्मक पूर्णांक ए का वर्ग ए का वर्ग तीन एम तीन एम प्लस वन के रूप का होता है के रूप का होता है। तो डियर स्टूडेंट, इस प्रकार ये दूसरा आपका जो भी क्वेश्चन नंबर चार था वो कंप्लीट हो जाता है। डियर स्टूडेंट, सवाल के साथ लापरवाही नहीं करना है। क्यों? क्योंकि ये बोर्ड एग्जाम से मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल है। अगर आपको कहीं भी डाउट रह जाते हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करिएगा, जहां भी डाउट रहेंगे वो सारे डाउट क्लियर कर देंगे प्यारे बच्चों। तो आप स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो तो ले सकते हो। क्वेश्चन नंबर पाँच। तो प्यारे बच्चों, इस चैप्टर का, इस प्रश्नावली का लास्ट सवाल है प्यारे बच्चों। और इस सवाल को जो है आप लोग जैसे चार नंबर लगाए वहां वर्ग करते थे, यहाँ क्या करेंगे हम लोग, घन करेंगे, यानी दोनों तरफ घन करेंगे। तो आइए इसको भी देख लेते हैं, एक बार फिर से रिवीजन हो जाएगा चौथे सवाल का। तो एक बार आप लोग लेक्चर को अटेंड कर लेते हो प्यारे बच्चों, पर वीडियो को लाइक नहीं करते हैं। आपके एक लाइक से कुछ जाता नहीं है आप लोगों का, तो आप उसको एक बार लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। आइए लास्ट सवाल को देखते हैं। लास्ट सवाल आपका क्या है, यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका का प्रयोग करके कि दर्शाइए किसी धनात्मक पूर्णांक का घन जो होता है वो nine m, nine m plus one, nine m plus eight के रूप का होता है। तो आइए हम लोग इसको दिखा देते हैं। तो इस बार क्या करना है, वही पुराने सवाल के जैसे माना ए व बी दो धनात्मक विषम पूर्णांक हैं। कौन विषम कहा है? नहीं, धनात्मक पूर्णांक है। क्या है? धनात्मक पूर्णांक है। जहां जहां ए बड़ा है बी से, मान लिए जहां ए बड़ा है बी से, ए बड़ा है बी से। अब बी, जहां बी बराबर कितना है, बी बराबर चौथे वाले सवाल में कितना था, बी बराबर कितना, तीन है। और जब बी बराबर तीन, जहां बी बराबर कितना तीन, तब आर बराबर क्या होगा, तीन से छोटा, जीरो एक दो तीन नहीं होगा क्योंकि तीन तीन के बराबर हो जाएगा। तो क्या लगाएंगे, यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका।
यूक्लिड विभाजन प्रमेय का क्या है, a बराबर बी क्यू प्लस are. तो फर्स्ट स्टेप, फर्स्ट स्टेप में क्या रखते थे, याद करो, r बराबर जीरो रखने पर। अब चलिए, जब r बराबर जीरो रखेंगे तब a बराबर कितना होगा, b के स्थान पे तीन, q और r के स्थान पे जीरो। तो इस बार वर्ग नहीं करना है, दोनों पक्षों का घन करने पर। चलिए दोनों पक्षों का घन करते हैं, तो a का क्यूब हो जाएगा बराबर तीन क्यू का क्यूब कर देंगे, तो ये a cube, तीन का क्यूब तीन त्रिक का नौ, त्रिक सत्ताईस, क्यू क्यूब आ गए। तो इसे हम ऐसे लिख सकते हैं नौ गुणे तीन क्यू क्यूब, नौ गुणे तीन क्यू क्यूब लिख दिए। तो किस पूर्णांक की चर्चा हो रही, यम पूर्णांक के लिए, तो इसे पूरा यम मान लेंगे। तो ए क्यूब बराबर नाइन एम आ जाएंगे, कितना आ जाएंगे, नाइन एम आ जाएंगे। तो किसी भी पूर्णांक का घन नाइन एम के रूप का होता है। आगे आगे नाइन एम प्लस वन के रूप का दिखाना है ना, तो उसको भी देखेंगे। अब क्या करेंगे, सेकेंड स्टेप, कौन से step, second step. Second step में r बराबर जीरो रखेंगे नहीं, बल्कि क्या रखेंगे, r बराबर एक रखने पर। तब क्या होगा, तब a बराबर b, b के स्थान पे क्या है, तीन है, और q आपका वैसे है, r, r बराबर एक रखना है, तो एक रख लिए। क्या करना है, वर्ग करना है नहीं, घन करना है। तो दोनों पक्षों का घन करने पर, तो चलिए, तो a का क्यूब हो जाएगा, फिर दोनों पक्षों का घन करोगे तो ये a का क्यूब बराबर तीन क्यूब प्लस एक का क्यूब कर देंगे। अब a plus B cube का फार्मूला पता है प्यारे बच्चों, क्या होता है, होता है सूत्र लगा देंगे। क्या लगाएंगे, तो यहाँ सूत्र लिख देंगे। सूत्र क्या लिखेंगे, a plus B का होल क्यूब बराबर a cube plus b cube plus three a b कोष्टक में a plus B, ये लगा दिए। आइए अब देखिए सूत्र के हिसाब से ये ए क्यूब, अब देखिए प्यारे बच्चों बराबर ए क्यूब, ए के स्थान पे कौन है, तीन क्यू क्यूब है, और plus b cube, b cube के स्थान पे वन का क्यूब हो जाएगा, प्लस थ्री ए, ए के स्थान पे तीन क्यू और बी के स्थान पे एक है, तो मल्टीप्लाई कर दिए। फिर ए प्लस बी, ए के स्थान पे तीन क्यू और बी के स्थान पे एक कर दिए। आगे तो तीन क्यू का क्यूब करेंगे तो तीन त्रिक का नौ, नौ त्रिक सत्ताईस क्यू क्यूब और प्लस एक का क्यूब करेंगे एक आएगा, तीन त्रिक का नौ तो नौ क्यू आ गए। आगे कितना है तीन क्यू प्लस एक आ गए। अब प्यारे बच्चों फिर सत्ताईस क्यू क्यूब प्लस कितना एक, नौ त्रिक सत्ताईस, सत्ताईस और क्यू स्क्वायर प्लस नौ क्यू एक के नौ क्यू, क्यू वाले एक तरफ बिना क्यू वाले एक तरफ, तो ये आ गए सत्ताईस। क्या इस सत्ताईस को हम लोग ऐसे लिख सकते हैं? चलिए लिखते हैं जरा सा। तो ये सत्ताईस क्यू क्यूब प्लस कितना है सत्ताईस क्यू स्क्वायर प्लस कितना है नाइन क्यू है और प्लस कितना है एक है। तो इनमें से इतने में से नौ कॉमन हो रहा है तो नौ कॉमन ले लेंगे तो यहाँ तीन क्यू क्यूब बचेगा और यहाँ नौ त्रिक सत्ताईस तीन क्यू स्क्वायर और प्लस यहाँ कितना बचेगा अकेला क्यू बच जाएगा, ये प्लस एक हो गए। तो इतने पूरे चीज़ को पूर्णांक क्यू को क्या मान लेंगे, एम मान लेंगे। तो क्या हो जाएगा नाइन एम हो जाएगा और प्लस कितना एक हो गए। तो दी गई संख्याओं का जो क्यूब है वो नाइन एम प्लस वन के रूप का होता है। अब थर्ड स्टेप में क्या दिखाना है, नाइन एम प्लस एट के रूप का दिखाना है, तो उसको भी हम लोग दिखा सकते हैं। तो आइए थर्ड स्टेप में क्या करेंगे, थर्ड स्टेप में r बराबर देखिए जीरो रख लिए, एक रख लिए, अब क्या रखेंगे r बराबर दो रखने पर, r बराबर क्या रखेंगे दो, तब a बराबर क्या होगा, तब a बराबर तीन, सॉरी देखिएगा a बराबर b के स्थान पे तीन, q ऐसे लिखे रहेंगे तीन q plus r, तो r के स्थान पे क्या रखेंगे दो, तो दोनों पक्षों का घन करने पर, दोनों पक्षों का घन करने पर, चलिए तो ये a का क्यूब हो जाएगा बराबर ये तीन क्यूब प्लस दो का क्यूब हो गए। अब ये a cube आ गए, इनका a plus B के होल क्यूब से इनका प्रसार कर देंगे इस वाले फार्मूले से। तो a cube है तो ये तीन क्यू का क्यूब और प्लस दो का क्यूब प्लस थ्री ए, ए के स्थान पे तीन क्यू और बी, बी के स्थान पे दो। फिर उसके बाद आगे हम लोग अगली लाइन यहाँ लिख लेते हैं ए प्लस बी यानी तीन क्यू प्लस दो लिख लिए प्यारे बच्चों।
अब क्या करते हैं, इसे हल करते हैं। तो ए क्यूब बराबर इनका क्यूब करेंगे तो तीन त्रिका नौ त्रिक सत्ताईस क्यू क्यूब प्लस दो दूनी चार दूनी आठ, दो दूनी चार दूनी आठ, तो आठ आ गए, प्लस तीन त्रिका नौ दूनी अट्ठारह, तो अट्ठारह क्यू और प्लस क्या है तीन क्यू प्लस दो है। अब आगे हल करें तो सत्ताईस क्यू क्यूब प्लस आठ अट्ठारह त्रिक चौवन, चौवन क्यू स्क्वायर अट्ठारह दूनी छत्तीस क्यू, क्यू वाले पार्टी एक तरफ तो सत्ताईस क्यू क्यूब प्लस चौवन क्यू स्क्वायर प्लस कितना है छत्तीस क्यू और प्लस कितना है आठ है। देखिए दोनों में इन यहाँ से लेके यहाँ में नौ क्या है कॉमन है, तो नौ कॉमन लेंगे तो नौ त्रिक सत्ताईस यानी तीन क्यू क्यूब और यहाँ नौ छक्के चौवन छः क्यू स्क्वायर, नौ चौके छत्तीस चार क्यू, तो प्लस कितना है आठ है। तो प्यारे बच्चों आप देख सकते हैं इतने पूरे चीज़ को हम लोग क्या मान लिए, एम मान लिए। क्या मान लिए हैं, एम माने हैं। तो जब आप इन्हें एम मान लिए, क्या मान लिए एम, तो नाइन एम प्लस क्या आ जाएगा आठ, तो नाइन एम प्लस आठ ए क्यूब हो गए। यानी कोई जो दी गई संख्या है ए, ए कोई भी धनात्मक पूर्णांक हो उसका जो घन होगा वो घन nine m nine m plus one और नाइन एम प्लस आठ के रूप का होता है। तो प्यारे बच्चों आप दूसरा सवाल और चौथा सवाल और पांचवा सवाल, इन तीनों सवालों का अभ्यास जरूर करेंगे, क्योंकि आप लोगों ने हमसे एक वादा किया है कि इतिहास जो है रटेंगे नहीं रचेंगे। टॉप टेन क्लासेस के साथ मिलकर इतिहास रटना नहीं बल्कि क्या करेंगे, रचेंगे। तो प्यारे बच्चों I hope आज का वीडियो आप सभी को जरूर पसंद आया होगा। अगर पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा और चैनल पर पहली बार आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।